हिमाचुल पत्परिवहन निगम की सुन्दर नगर से केरन जा रही बस का अगला तायर खुल जाने से यात्रियों में दहशत मच गई हादसा केरन गाउं से करीब एक किलोमीटर पीछे हुआ है और उस वक्त बस में आठ विद्यार्थियों सहित करीब पंद्रह यार्तरी सवार थे इस घट्ना ने परिवहन निगम की कारेपरणाली पर फिर सवाल खड़े किये हैं बस का टायर खुलने का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है बस अद्धा प्रभारी गुर्द्यार चौधरी ने बताया कि मामला संग्यान में आया है जांच की जा रही है इस निउस इस ब्रॉट यू भाई हर होस्पिटल कुलू कि आध बहुआ य्यू लिग्या कहा पिछ इत्व rition कोई हलें है पीस ब्हुदी know he अने प्युक्त इना पहलकेफिकरण के एकण पृतिन होता ना लाइग वहाथ अना थे सुट आब इुपर अभी This vid उन इंट यह घए पार अबस का लिए यहां पर देख सकते हैं यहां पर गिराए अहां अहां आई थी या आए ज़ा भी आए निज़ी के फुरने गया और थी जिश्युने होगा अँब तु दुप पर अपर अ हुआ अ अ दिवेहमाचु टीवी के लिए सुंदर नगर से गगन शर्मा की रिपोर्ट सीनियर विशिशग्य दूरबीन लेजर सर्जन, MBBS, MS, FMAS, DMAS, डॉक्टर भूपेंदर कुमार मीना दूरबीन द्वारा पित्ते की पत्री, अन्य पत्रियां, अपेंडर्क्स, हर्नियां, बच्चेदानी, अंडेदानी की रसोली के एवं भगंदर पाइल्स के ऑपरेशन भारीपन लगना की जांच वा इलाज, दूरबीन द्वारा सांस की नली या फेफणों की जांच, सांस की नली या फेफणों में कुछ अटक जाना, खांसी में खून, TB, नियुमोनिया, कैंसर, लॉंग ट्रेकोस्ट्रामी, 15 साल से अधिक धूमरपान करने वालों की कैंसर स चाती वा फेफणों की रसोली, फेफणों में पानी, पस के लिए उपरेशन, अगर आप भी इसमें से किसी समस्या का इलाज चाहते हैं तो संपर्क करें, 8-2-1-9-9, 5-2-3-8-4, या फिर 9-4-1-4-4, 4-5-5-5-3, हमारा पता है, शरी हरीहर अस्पताल कुलू सरकारी अस्प